नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे पाठ जॉर्ज पंचम की नाक और इसे लिखा है कमलेश्वर जी ने। कमलेश्वर जी हिंदी के सशक्त लेखक माने जाते हैं। इनका जन्म 1932 में तथा मृत्यु 2007 में हुई थी। उन्होंने कई फ़िल्मों के लिए पटकथाएँ लिखी, जिनमें से कुछ आपको याद भी होंगी, जैसे आंधी, मौसम, सारा आकाश, रजनीगंधा, मिस्टर नटवरलाल, सोतन, लैला और राम बलराम। लोकप्रिय टीवी सीरियल चंद्रकांता के अलावा दर्पण और एक कहानी जैसे धारावाहिकों की पटकथा लिखने वाले भी कमलेश्वर जी ही थे। जॉर्ज पंचम की नाक कहानी के माध्यम से उन्होंने बताया है कि भ्रष्ट राजतंत्र और नौकरशाही के इस तंत्र को, इस सिस्टम को तोड़ना बहुत ही मुश्किल है। और इस कहानी में उस समय की भारतीय सरकार की मानसिकता उन्होंने व्यक्त की है। लेखक कह रहे हैं कि वर्षों से हम जिनके गुलाम रहे, उन अंग्रेज़ों के भारत से चले जाने पर भी हमारी मानसिकता परतंत्रता की बनी हुई है। इसके माध्यम से उन भारतीयों पर उन्होंने कटाक्ष किए हैं जो मानसिक रूप से तो आज भी अंग्रेज़ों के गुलाम हैं। आज़ादी सिर्फ़ तारीखों में हासिल हो गई, परंतु वे आज भी अंग्रेज़ों को अपने से अधिक श्रेष्ठ समझते हैं। और इस पूरे पाठ में जॉर्ज पंचम की नाक ही मुख्य विषय है। तो जान लेते हैं कि जॉर्ज पंचम कौन थे। जॉर्ज पंचम का जन्म 1865 में तथा उनकी मृत्यु 1936 में हुई थी और वे प्रथम ब्रिटिश शासक थे और विंडसर राजघराने से संबंध रखते थे। महारानी एलिजाबेथ द्वितीय, जिनके आने की तैयारी में ये सारी तैयारियाँ हो रही हैं, वो अपने पति के साथ हिंदुस्तान पधारने वाली थी और जॉर्ज पंचम की लाट पर नाक न रहने से महारानी नाराज़ हो जाएँगी, इस बात का पूरे तंत्र को भय था। उस समय का जो शासक वर्ग था, उसने हिंदुस्तान की नाक को बचाने के लिए जॉर्ज की लाट की नाक पर दोबारा नाक लगाना ज़रूरी समझा। और इस पाठ में पूरे सरकारी तंत्र में जॉर्ज पंचम की नाक लगाने के लिए जो चिंता, जो परेशानी दिखाई दे रही है, वह इस मानसिकता को दर्शाती है कि हम अंग्रेज़ों को आज भी अपने से बेहतर मानते हैं और उनके द्वारा की गई प्रशंसा को हम बड़ी उपलब्धि मानते हैं। पाठ के शुरू में ही लेखक ने बताया है कि इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय अपने पति के साथ हिंदुस्तान पधारने वाली थी और अखबारों में उन्हीं की ही चर्चा हो रही थी। रोज लंदन के अखबारों से खबरें आ रही थी कि शाही दौरे के लिए कैसी कैसी तैयारियाँ हो रही हैं। रानी एलिजाबेथ का दर्जी परेशान था कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दौरे पर रानी क्या पहनेंगी।
उसकी चिंता जायज़ भी थी क्योंकि ये उसका काम था। उनका सेक्रेटरी और शायद जासूस भी उनके पहले ही इस महाद्वीप का दौरा करने पहुँच गए थे, क्योंकि सवाल महारानी की सुरक्षा का था। इंग्लैंड के अखबारों की कतरनें हिंदुस्तानी अखबारों में दूसरे दिन चिपकी नजर आती थी। यहाँ लेखक ने निम्न स्तर की पत्रकारिता पर प्रकाश डाला है कि अखबार छोटी-छोटी सी बातें इंग्लैंड की महारानी के बारे में छाप रहे थे। जो खबरें लंदन में छपती थी वही खबरें अगले दिन भारत के अखबारों में छपती थी, और बहुत निम्न स्तर की, जैसे कि रानी ने एक ऐसा हल्के रंग का सूट बनवाया है जिसका रेशमी कपड़ा हिंदुस्तान से मंगवाया है, जिसका खर्चा इतना है, और रानी एलिजाबेथ की जन्म पत्री भी छापी, प्रिंस फिलिप के कारनामे छापे, और तो और उनके नौकरों, बावर्चियों, खानसामों, इन सब की जीवनियां देखने में आईं। शाही महल में रहने वाले और पलने वाले कुत्तों तक की तस्वीरें अखबारों में छप गई। लेखक ने एक बहुत बड़ा कटाक्ष उस समय की भारतीय पत्रकारिता पर किया है कि हम दूसरों को इतना महत्व देते हैं कि हम उनकी छोटी-छोटी सी बातों को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते। बड़ी धूम थी, बड़ा शोर शराबा, शंख इंग्लैंड में बज रहा था और गूंज हिंदुस्तान में हो रही थी, यानी महारानी आने वाली थी लेकिन तैयारियाँ हिंदुस्तान कर रहा था, दिल्ली कर रही थी। इन खबरों से हिंदुस्तान में सनसनी फैल रही थी, राजधानी में तहलका मचा हुआ था और देखते ही देखते दिल्ली की काया पलट होने लगी। काया पलट कैसे होने लगी? पूरी दिल्ली पर रंग रोगन कराया गया, इमारतों ने नाज़नीनों जैसा श्रृंगार किया और सजावट, सड़कें साफ की गई, ये सब तैयारियाँ हो रही थी। लेकिन इसके साथ एक बहुत बड़ी मुश्किल थी। क्या थी मुश्किल? वह थी जॉर्ज पंचम की नाक। नई दिल्ली में सब कुछ था, सब कुछ होता जा रहा था और सब हो जाने की उम्मीद थी, पर जॉर्ज पंचम की नाक सबसे बड़ी मुसीबत थी। नई दिल्ली में सब था, सिर्फ नाक नहीं थी। इस कथन के माध्यम से लेखक ने हम भारतवासियों की मानसिकता पर बहुत बड़ा कटाक्ष किया है। यह कहकर लेखक स्पष्ट करना चाहता है कि भारत स्वतंत्र होने पर सर्वथा संपन्न हो चुका था, कहीं भी विपन्नता नहीं थी, गरीबी कहीं नहीं थी, कोई अभाव नहीं था। बस अभाव था तो आत्मसम्मान का और स्वाभिमान का, क्योंकि संपन्न होने पर भी देश परतंत्रता की मानसिकता से मुक्त ही नहीं हो पा रहा था। अंग्रेज का नाम आते ही हीनता का भाव उत्पन्न हो जाता था। ये हमारे शासक रहे हैं, गुलामी का कलंक हमारा पीछा नहीं छोड़ रहा था। इसलिए लेखक ने यह कहा है कि दिल्ली में सिर्फ नाक ही नहीं थी। और लेखक कह रहे हैं कि इस नाक की भी लंबी दास्तान है, बड़े तहलके मचे इसके लिए, बहुत आंदोलन हुए, चंदा जमा किया गया, कुछ नेताओं ने भाषण भी दिए, बहसें भी हुई, अखबार के पन्ने भी रंगे गए, बहस सिर्फ इस बात पर थी। क्या था बहस का मुद्दा? यह था कि जॉर्ज पंचम की नाक रहने दी जाए या हटा दी जाए। ये बात जॉर्ज पंचम की एक लाट पर नाक को लगाने की सारी कवायद उसके लिए हो रही है। लाट से तात्पर्य स्टेचू, जैसे आपने नेताजी का चश्मा में पढ़ा है, सुभाष चंद्र बोस जी की मूर्ति थी, ऐसे ही जॉर्ज पंचम का एक स्टेचू था दिल्ली में। और जैसा कि हर राजनीतिक आंदोलन में होता है, कुछ पक्ष में और कुछ विपक्ष में, तो यहाँ भी ऐसा ही था। और फिर एक दिन अचानक हादसा हुआ। इंडिया गेट के सामने जॉर्ज पंचम की लाट की नाक एकाएक गायब हो गई। पहरेदार रखे हुए थे, उसके बाद गश्त लगती रही और लाट की नाक चली गई। रानी आए और नाक ना हो, बहुत बड़ी परेशानी का विषय था। ये कैसे हो सकता है? चिंताएँ बढ़ी, मीटिंग बुलाई गई। सारा जो प्रशासनिक अमला था सबके होश फाख्ता हो गए। मीटिंग बुलाई गई और मीटिंग में ये निर्णय लिया गया कि एक मूर्तिकार को दिल्ली में हाजिर होने के लिए हुक्म दिया जाए। मूर्तिकार उपस्थित भी हुआ। उसने सभी उतरे हुए चेहरे देखे। जो प्रशासनिक अमला था, जो अधिकारी बैठे हुए थे, उन सबके उतरे हुए चेहरे। चेहरे क्यों उतरे हुए थे? क्योंकि रानी आने वाली थी और लाट पर नाक नहीं थी। उनकी बुरी हालत देखकर मूर्तिकार की आँखों में आँसू आ गए। इतने में ही मूर्तिकार को एक आवाज सुनाई दी। क्या? मूर्तिकार जॉर्ज पंचम की नाक लगानी है, आदेशात्मक स्वर। मूर्तिकार ने हामी भरी की नाक लग जाएगी, आश्वासन दे दिया। लेकिन मुझे बताना होगा कि लाट का पत्थर कहाँ से लाया गया। यह सुन सब हुक्कामों ने एक दूसरे की ओर देखा और क्लर्क को बुलाकर ये काम पुरातत्व विभाग की फाइलें देखकर पता लगाओ कि लाट कब बनी, कहाँ बनी और पत्थर कहाँ से लाया गया था। और क्लर्क ने भी सारी फाइलें छान मारी, पर पता नहीं क्या हुआ, कुछ पता नहीं चला। लाट का पत्थर कहाँ से आया था, ये कब बनी थी, कोई जानकारी किसी फाइल से नहीं पता चल पाई। फिर हुक्कामों की सभा हुई, सबके चेहरे पर उदासी आ गई क्योंकि कोई नतीजा नहीं निकल पा रहा था। फिर एक कमेटी बिठाकर उस नाक की जिम्मेदारी उस पर डाल दी गई। जैसा कि हमेशा होता है कि एक समिति गठित कर दी जाती है और उसको कह दिया जाता है कि जो ये जो परेशानी है, इस परेशानी का हल ये समिति निकालेगी। और लेखक ने मूर्तिकार का भी एक चित्रण यहाँ पर किया है कि मूर्तिकार यूँ तो कलाकार था, पर ज़रा पैसे से लाचार था।
यानी कलाकार तो था, अच्छा मंझा हुआ, लेकिन पैसे की तंगी थी। और आप जानते हैं कि जब पैसे की तंगी इंसान को होती है और चरित्र मजबूत नहीं होता तो वो कोई भी छोटे से छोटा निम्न स्तर का काम करने के लिए भी तैयार हो जाता है। तो मूर्तिकार ने उस समिति के साथ पत्थर की खोज शुरू कर दी। मूर्तिकार को बुलाया समिति ने। मूर्तिकार ने आश्वासन दिया, परेशान मत होइए, क्योंकि इन मीटिंग्स में, उन, इन सभाओं में कुछ और मिले या न मिले, आश्वासन बड़ा अच्छा मिलता है। तो मूर्तिकार ने कहा कि मैं हिंदुस्तान के हर पहाड़ पर जाकर ऐसा पत्थर खोज कर ले आऊँगा। यह सुनकर कमेटी की जान में जान आई। सभापति ने बड़े गर्व से कहा, ऐसी क्या चीज़ है जो हिंदुस्तान में नहीं मिलती? हर चीज़ इस देश के गर्भ में छिपी है, ज़रूरत है तो बस खोज निकालने की, और खोज करने के लिए मेहनत करनी होगी, और इस मेहनत का फल हमें मिलेगा। आने वाला ज़माना खुशहाल होगा। और यह छोटा सा भाषण अगले दिन अखबार में भी छप गया। मूर्तिकार पत्थर की खोज में अगले दिन निकल पड़ा। कुछ दिन बाद हताश लौटा, पत्थर नहीं मिला। उसने सिर लटकाकर खबर दी निराश स्वर में, क्योंकि जितने आत्मविश्वास के साथ वो आश्वासन देकर गया था कि मैं इस काम को करके ही रखूँगा, वो काम नहीं हुआ तो सिर लटकाया और बोला कि हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा खोज डाला पर इस किस्म का पत्थर नहीं मिला, यह पत्थर विदेशी है। सभापति जी तैश में आ गए, बोले लानत है आपकी अकल पर, विदेशों की सारी चीज़ें हम अपना चुके हैं, दिल दिमाग तौर तरीके रहन सहन। जब हिंदुस्तान में बॉल डांस मिल जाता है तो पत्थर क्यों नहीं मिल सकता? यहाँ लेखक ने भारतीय मानसिकता पर एक तगड़ा व्यंग किया है कि हम विदेशों की सारी चीज़ें अपना चुके हैं, उनके तौर तरीके, उठना बैठना, खाना पीना, उनकी सारी संस्कृति हम अपना चुके हैं। दिल दिमाग से उनके तरीके से हमने सोचना और कार्य करना शुरू कर दिया है। उनका रहन सहन हम अपना चुके हैं, और तो और हमने उनका बाल डांस तक मिल अपना लिया, तो क्या वहाँ का पत्थर हम नहीं ढूंढ सकते? पत्थर नहीं मिल सकता? यह सब सुनकर मूर्तिकार चुप खड़ा था, लेकिन अचानक उसकी आंखों में चमक आ गई। क्या सोचा उस, क्या आया दिमाग में? उसने कहा, एक बात मैं कहना चाहूँगा, लेकिन इस शर्त पर कि यह बात अखबार वालों तक ना पहुँचे। यानी कोई गैर जिम्मेदाराना कुछ उल्टा ख्याल ही दिमाग में आया होगा। सभापति जी की आंखों में भी चमक आ गई। चपरासी को हुक्म दे दिया गया कि कमरे के दरवाजे बंद कर दें। तब मूर्तिकार ने कहा कि देश में अपने नेताओं की मूर्तियां भी हैं, अगर इजाज़त हो तो आप ठीक समझें तो मेरा मतलब है, यानी मूर्तिकार को ये बात बोलने में बड़ी परेशानी हो रही थी, लेकिन जैसे कि लेखक पहले कह चुके हैं कि मूर्तिकार वैसे तो कलाकार था पर पैसे से लाचार था, तो उसने कह दिया कि जिसकी नाक इस लाट पर ठीक बैठे उसे उतार लाया जाए। यानी इस बात पर सहमति बन गई कि देश में अपने महान व्यक्तित्व की जो मूर्तियां लगी हुई हैं, स्वतंत्रता सेनानियों की जो मूर्तियां लगी हुई हैं, उनकी नाक को काट कर उतार कर और जॉर्ज पंचम के लाट पर लगा दिया जाए। सबने सबकी तरफ देखा। क्षण भर के लिए बदहवासी के बाद खुशी तैरने लगी, यानी आइडिया मिल गया। सभापति ने धीमे स्वर में कहा, लेकिन बड़ी होशियारी से, यानी काम कर लो लेकिन बड़े तरीके से। और मूर्तिकार फिर देश दौरे पर निकल पड़ा। जॉर्ज पंचम की खोई हुई नाक का नाप उसके पास था। दिल्ली से वह मुंबई पहुंचा और मुंबई में दादा भाई नौरोजी, गोखले, तिलक, शिवाजी, जहांगीर सबकी नाकें उसने टटोली, नापी। उसके बाद गुजरात भागा। गांधी जी, सरदार पटेल, विट्ठल भाई पटेल, महादेव देसाई की मूर्तियों को परखा और बंगाल की ओर चला। अब बंगाल में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, राजा राम मोहन राय आदि को भी देखा। सबकी नाकों की नाप जो करी और बिहार की तरफ चल पड़ा। बिहार होता हुआ उत्तर प्रदेश की ओर आया। चंद्रशेखर आज़ाद, बिस्मिल, मोतीलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय की लाटों के पास गया और घबराहट में मद्रास भी पहुंचा। सत्यमूर्ति को भी देखा। मैसूर, केरल आदि सभी प्रदेशों का दौरा करता हुआ पंजाब पहुंचा। लाला लाजपत राय, भगत सिंह की लाटों का भी सामना हुआ और आखिरकार दिल्ली पहुंच गया। उसने अपनी मुश्किल बयान की, पूरे हिंदुस्तान की परिक्रमा कराया। अब सब मूर्तियां देखाया, सब नाकों का नाप ले लिया, पर जॉर्ज पंचम की नाक से सब बड़ी निकली। यहाँ लेखक कहना चाहते हैं कि इन विदेशियों की नाक से जिनको हम इतना महत्व दे रहे हैं, लेखक ने एक तगड़ा कटाक्ष किया है कि जॉर्ज पंचम की नाक से हमारे देश के सारे नेताओं की नाकें बड़ी निकली। अब इस बात को सुनकर सारे झुंझलाने लगे। राजधानी में तैयारियां हो रही थी कि महारानी आएगी। मूर्तिकार से यह बयान सुनकर सारे हुक्काम हताश होकर झुंझलाने लगे। मूर्तिकार ने आगे बताया कि मैंने सुना है कि बिहार सेक्रेटरिएट के सामने सन बयालीस में शहीद हुए बच्चों की मूर्तियां स्थापित हैं, शायद बच्चों की नाक फिट बैठ जाए। यहाँ लेखक ने निम्न स्तर की मानसिकता को यहाँ पर दर्शाया है कि सन बयालीस में शहीद हुए बच्चों की मूर्तियों की नाकों तक काटने के लिए ये जो कमेटी थी वो तैयार हो गई थी। यह सोचकर वहां गए और बच्चों की नाकें भी इनसे कहीं बड़ी बैठती हैं। बताइए अब क्या किया जाए। मूर्तिकार ने एक और सलाह दी क्योंकि मूर्तिकार हार मानने वाला नहीं था। राजधानी में भी अन्य सभी तैयारियाँ चल रही थी। जॉर्ज पंचम की लाट को मलकर नहलाया गया। नाक न होने के कारण बने बड़े हुक्कामों में खलबली मची हुई थी। इधर मूर्तिकार ने फिर से शर्त दोहराई। कमरे के दरवाजे फिर बंद किए और फिर बैठक हुई। मूर्तिकार ने एक योजना पेश की। नाक लगाना एकदम ज़रूरी है, इसलिए मेरी राय है कि 40 करोड़ में से कोई एक ज़िंदा नाक काट कर लगा दी जाए। मूर्तिकार की इस बात को सुनकर सन्नाटा छा गया। सबको परेशान देखकर मूर्तिकार ने कहा, आप लोग घबराते क्यों हैं? ये काम मुझ पर छोड़ दीजिए, नाक चुनना मेरा काम है। आपकी सिर्फ़ इजाज़त चाहिए। काना फूसी करके और जो बैठक हो रही थी, उसके जो अधिकारी वर्ग था, उन सबने मूर्तिकार को ऐसा करने की कि ज़िंदा नाक काट कर ही मूर्ति पर लगा दी जाए, इस काम की इजाज़त दे दी। और अगले दिन अखबार में छाप दिया गया कि नाक का मसला हल हो गया। और राजपथ पर इंडिया गेट के पास वाली जॉर्ज पंचम की लाट के नाक लग रही है। नाक लगने से पहले फिर हथियारबंद पहरेदारों की तैनाती हुई। मूर्ति के आसपास का तालाब सुखाकर साफ़ कर दिया गया और उसमें ताज़ा पानी डाल दिया गया, जिससे ज़िंदा लगाई जाने वाली नाक सूख न जाए। रानी के आने का दिन नज़दीक आता जा रहा था। मूर्तिकार खुद बताए हल से बहुत परेशान था। परेशानी की बात तो थी ही। उसने फिर ज़िंदा नाक लाने के लिए कमेटी से कुछ और मदद मांगी और उसे मदद यह कहते हुए कमेटी ने दे भी दी कि उस दिन हर हालत में नाक लग जानी चाहिए। यानी आप समझ सकते हैं कि क्या मानसिकता है। हम रानी एलिजाबेथ के दौरे को कितना महत्व दे रहे हैं और जॉर्ज पंचम की लाट को कितना महत्व दे रहे थे कि उसके लिए अपने किसी जीवित व्यक्ति की नाक काटने के लिए तैयार हो गए थे और वह दिन भी आ गया। जॉर्ज पंचम की नाक लग गई। सभी अखबारों में खबर छपी कि जॉर्ज पंचम को ज़िंदा नाक लगाई गई है, यानी ऐसी नाक जो कतई पत्थर की नहीं लगती। और अखबारों ने इस खबर को तोड़ मरोड़ कर छापा कि जो नाक लगाई गई है वो कतई पत्थर की नहीं लगती, यानी स्पष्ट नहीं छापा कि ज़िंदा नाक लगाई गई है, और यह भी बता दिया कि नाक पत्थर की नहीं है। और इस खबर को तोड़ मरोड़ कर इसलिए छापा गया क्योंकि यदि इस खबर की, क्योंकि उन्हें डर था कि यदि इस खबर की भनक जनता को लग जाएगी तो आक्रोश फैल जाएगा पूरे समाज में, आंदोलन हो जाएँगे और विद्रोह की भावना जाग उठेगी। और उस दिन के अखबारों में एक और बात गौर करने की थी कि उस दिन देश में कहीं किसी उद्घाटन की खबर नहीं छपी थी।
कोई फीता नहीं काटा गया था, कोई सार्वजनिक सभा नहीं हुई थी, कहीं किसी का कोई अभिनंदन नहीं हुआ, कोई मान पत्र भेंट करने की नौबत नहीं आई थी, किसी हवाई अड्डे या स्टेशन पर कोई स्वागत समारोह नहीं हुआ था और अखबार में किसी का कोई चित्र नहीं छपा था। सब अखबार खाली थे। सिर्फ एक खबर छपी थी, उसके अलावा कोई खबर नहीं छपी थी। कहने का तात्पर्य है कि उस दिन अखबार भी आत्मग्लानि से भर उठे थे कि एक जिंदा नाक लगा दी गई है। पता नहीं ऐसा क्यों हुआ था, क्योंकि नाक तो सिर्फ एक चाहिए थी, वह भी बुत के लिए। तो यह था पाठ जॉर्ज पंचम की नाक। तो इस पाठ में हमने क्या देखा? हमने देखा कि उस समय का सरकारी तंत्र, सरकारी अमला किस कदर मानसिक गुलामी से ग्रस्त था। अंग्रेज़ों की मानसिक गुलामी से आज भी ये लोग आज़ाद नहीं हो पाए थे। और दूसरी बात हमने ये देखी कि उस समय की जो पत्रकारिता थी वह कितनी सतही पत्रकारिता थी। ऐसे पत्रकार जिनके पास मुद्दों का अभाव है, वे ही इस प्रकार की पत्रकारिता कर सकते हैं। और लेखक ने मूर्तिकार के माध्यम से यह भी बताया कि हिंदुस्तान के सारे शहीद नेता, दिवंगत नेता, जो महान व्यक्तित्व हैं, यहाँ तक कि जो 1942 में शहीद होने वाले बच्चे थे, उनकी नाक भी जॉर्ज पंचम की नाक से बड़ी निकली। इसका सांकेतिक अर्थ यह है कि हमें अपने आत्मसम्मान को ही सर्वोच्च रखना चाहिए। सबसे ऊपर हमारा आत्मसम्मान है। किंतु जब पत्रकारों का आत्मसम्मान जागा, जब उन्हें अपनी भूल का एहसास हुआ, तो वो मौन हो गए और उन्होंने कोई खबर, कोई न्यूज़ नहीं छापी। और यही इस पाठ में लेखक ने हमारे पूरे शासक वर्ग पर और पूरे तंत्र पर, पूरी नौकरशाही पर एक व्यंग कसा है इस पाठ के माध्यम से। तो यहीं पर व्याख्या समाप्त करते हैं। धन्यवाद।